थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे आप कि किस प्रकार की खबर pakistan से आ रही है। तो जब जब भी ऐसी खबरें आती हैं pakistan के बारे में, और हम यही सोचते हैं कि नीचता की, गिरे हुए सोच की और मस्त खरवंशियों के गिरने की इससे ज़्यादा कोई हद हो नहीं सकती। जब जब भी हम ऐसा सोचते हैं किसी घटना को देख करके, कुछ ही घंटे में pakistan से एक और ऐसी खबर आ जाती है जिसे देखकर पुराने वाली घिनौनी हरकत उनकी कम घिनौनी लगने लगती है और उससे भी बड़ी घटिया हरकत ये लोग कर डालते हैं। हर हर महादेव घटिया आंकने लग जाते हैं। तो हर बार हर कुछ घंटे में एक से एक घटिया और गिरे हुए काम ये लोग करते हैं। तो ऐसा ही एक काम pakistan में फिर से सामने आया है, जिसके बारे में अब हम बात करेंगे। और हम भी नहीं बात करेंगे, ये खुद ही अपनी औकात बताएंगे, खुद ही अपनी जात बताएंगे और खुद ही अपना पोल खोलेंगे क्या इनके देश में चल रहा है। आप इस खबर को देखिए वहीं के पत्रकार से।
इस वक्त मेरे सामने नाज़रीन ये एक दरख्वास्त मौजूद है। ये एक ऐसी लड़की की दरख्वास्त है जिसका ये इल्जाम है कि पांच साल की उम्र से उसका बाप उसके साथ जना करता रहा, जना बिल जब्र करता रहा। छे जाए कि एक बाप ये सोचे कि वो अपनी बेटी के साथ जिनसी ज्यादती करेगा, मगर ये हुआ। एक लड़की का इल्जाम है कि ऐसा हुआ, ये लड़की कह रही है कि ऐसा हुआ। इस दरख्वास्त के अंदर जो मैं अभी पढ़ने जा रहा हूं नाज़रीन, ऐसी चौंका देने वाली दास्तान है कि दिल दहल के रह जाता है। समझ नहीं आती कि इंसान कहां टक्कर मारे, समझ नहीं आती कि हम किस माशरे में रह रहे हैं, ये हो क्या रहा है नाज़रीन। जनाब पहली दरख्वास्त जो लिखी गई, बखिदमत जनाब एस एच ओ साहब सिटी पुलिस पत्तोकी कसूर जनाब अली, गुजारिश है कि मेरा नाम की गिजात है, गुजारिश है कि मेरा नाम अलिफ बे पे जो भी है, मैं मदीना कॉलोनी पत्तोकी की रिहायशी हूं। मेरे वालिद खुर्रम शहजाद मेरे साथ तकरीबन पांच साल की उम्र से अब तक लगातार जिनसी ज्यादती कर रहे हैं। पांच साल की उम्र से। मेरे घर में मेरी छोटी बहन जिसका नाम हिफ्जा है, जिसकी उम्र आठ साल है, जिसकी वालदा को मेरे वालिद कुछ अरसा कबल तलाक दे चुके थे। मुझे इस बात का खदशा है कि मेरे वालिद इसके साथ भी जिनसी ज्यादती करने की नीयत रखते हैं और मौका की तलाश में रहते हैं। मैंने अपने साथ होने वाली ज्यादती और अपनी बहन की इज्जत को खतरे में देखकर ये सारा माजरा अपनी फुफ्फी की बेटी सिदरा को बताया।
सिदरा के भाई शुएब ने prime minister portal prime minister portal ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने, इमरान खान साहब ने एक ऐप मुतारिफ करवाई है जिस पर आप अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर पोर्टल और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में ग्यारह इक्कीस पर कॉल की, जिस पर आज उनकी टीम ने कार्रवाई करते हुए हमें बाजियाब करवाया। मेरी दरख्वास्त है कि मेरे वालिद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए और हमें इंसाफ फराहम किया जाए। नीचे लड़की का नाम है। उनतीस छह दो हजार इक्कीस की ये दरख्वास्त है। क्या है कि चूंकि मेरे साथ तो पांच साल की उम्र से ज्यादती, जिनसी ज्यादती हो रही है, उसकी जो बहन है, अब ये लड़की कह रही है कि मेरे वालिद की अब उस पर आंख है, तलाक हो चुकी है वालिदा को, बच्चियां वालिद के साथ रहती हैं और उनमें से एक बच्ची ये इल्जाम लगा रही है कि मेरा वालिद मेरे साथ जना बिल जब्र करता है और अब उसे खदशा है कि मेरी छोटी बहन मेरी दूसरी बहन के साथ भी यही किया जाएगा।
राम राम भाई, रूप भाई राम राम,
ये उस चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का जो एक परफॉर्मा है वो मेरे सामने मौजूद है। उसमें वो ये लिखते हैं कि कॉलर ने बताया कि उनके मामूजाद दो कजन्स अलिफ बे पे वल्द खुर्रम शहजाद उम्र चौदह साल और उसके बाद उनकी बहन एक उनकी उम्र नौ साल, जो कि अपने हकीकी वालिद के जिनसी तशद्दुद के पिछले आठ से दस साल से निशाना बन रही हैं। दोनों की वालदा को वालिद ने तलाक दे दी है और वो घर में वालिद के साथ रिहाइश पजीर है। वालिद अपनी बेटियों को तशद्दुद का निशाना बनाने के साथ साथ ये धमकी भी देता है कि अगर किसी को बताया तो जान से मार दूंगा। इस इल्जाम बहुत बड़ा इल्जाम है, बहुत बड़ा इल्जाम है। ये भी हो सकता है क्योंकि वालदा को तलाक हो चुकी है और अक्सर ये भी होता है कि वालदा की तरफ से या वालिद की तरफ से बच्चों को अपनी कस्टडी में लेने के लिए इंतहाई दर्जे का इल्जाम लगाया जाता है। तो अब सुन को टेस्ट बड़े आराम से किया जा सकता है, दोनों का मेडिकल कराया जा सकता है।
मुकेश भाई राम राम।
अल्लाह माफ करे, खुदा किसी भी खानदान पे ये नौबत ना लेकर आए, ये बड़ी ही हजीमत, बड़ी ही शर्मिंदगी की बात होती है। लेकिन बाप का भी मेडिकल कराया जा सकता है। जो बच्ची ये कह रही है कि मेरे साथ पिछले पांच साल की उम्र से लेके अब तक मेरे साथ ज्यादती हो रही है, मुझ पर जो है वो इस तरह का इल्जाम लगा रही है वो लड़की अपने बाप पे, उस इदारे के पास ये मौजूद है, पुलिस के पास गई है, पुलिस ने इनकी सुनवाई शुरू की है। लेकिन अगेन ये बहुत बड़ा इल्जाम है और मैं खैर अगर तो इसके वालिद ने ऐसा किया है, क्योंकि इससे पहले भी मैं कुछ स्टोरीज ऐसी कर चुका हूं, आप तक पहुंचा चुका हूं, जिसमें बाकी एक बच्चे ने इल्जाम लगाया था पिछले छह महीने से मेरे साथ मेरा बाप जो है वो जना कर रहा है। अगर तो ऐसा है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये इमरान खान साहब से, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस पैगाम को, इस वीडियो को इतना शेयर करें कि अरबाब इख्तियार तक पहुंच।
वीडियो तो भाई लोग शेयर कर देंगे, लेकिन जिस परंपरा में जिस मस्त खर ने अपने वंश को सिर्फ यही सिखाया हो तो उसमें ये क्या कर सकते हैं। अब शिकायत भी दर्ज होगी, मुल्ले मौलवी भी बैठेंगे, इनका फैसला भी करेंगे, तो फैसला यही होगा, किसी न किसी सुन्नत का, किसी न किसी आयत का हवाला दे करके इसको भी जायज़ करार दे दिया जाएगा कि जो हो गया बिल्कुल सर, जब रिश्तों की मर्यादाएं उस हिसाब से बताई ही नहीं गई और रिश्तों की मर्यादा ही ये बताई गई हो, जैसे कि संदीप परमार भाई कह रहे हैं कि ये इतनी लाते कहाँ से हैं। भाई एक हम लोगों को सिखाया जाता है बचपन से कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार से बचना है, उससे दूर होना है। और इनको सिखाया जाता है बचपन से कि जितना बड़ा मोमिन बनना, ज़्यादा बड़ा मोमिन वही होगा जो जितना काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में लिप्त होगा। तो उल्टी विद्या का खेल है। हमें इस चीज़ इस चीज़ से दूर रहना सिखाया जाता है, इन्हें उस चीज़ में लिप्त होना सिखाया जाता है। जो एक मर्यादा की अपने अंदर की एक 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 लक्ष्मण रेखा होती है, वो हम ही लोगों में होती है और उस लक्ष्मण रेखा के बारे में हम ही जानते हैं और हम ही समझते हैं। लेकिन जिन मतलब अपना काम के वेग में जो सामने आ जाए, फिर चाहे उससे मानवीय समाज के हिसाब से कोई भी रिश्ता बनता हो, उससे इन लोगों को फ़र्क पड़ता ही नहीं है। अभी जो लास्ट में इसने कहा वो भी आपको समझने की ज़रूरत है। इसकी छः महीने पहले बेटी ही नहीं, एक बच्चे ने भी आरोप लगाया कि उसका पिताजी उसके साथ ये कर रहा था। यानी बच्चे, लड़के भी जो हैं बॉय चाइल्ड हैं, ये भी सुरक्षित नहीं, गर्ल चाइल्ड तो बहुत दूर की बात है। और इस तरह के pakistan से खबरें, ये एक आधी खबर जो आ जाती है इनके नेशनल मीडिया पे, वो तो हम लोग आप तक पहुंचा देते हैं, लेकिन जो गांव देहात जहां जहां हर घर में जो ये खेल चलता है मस्त कर के नाम पे, उसकी सुन्नत को पूरी करने के नाम पे, सगी को तो छोड़िए, आपस में सारे ही रिश्ते एक कर रखे हैं इन्होंने। तो एक ही रिश्ता समझते हैं कि बस यही एक रिश्ता है, इसके अलावा कोई रिश्ते नहीं है। इस तरह की खबरें के सुनने और देखने के बाद में हम मानवों को तो फ़र्क पड़ता है, लेकिन इनको, इनकी जुडिशरी को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आखिरी फैसला यही होगा कि बस उस बच्ची को दूर भले ही कर दिया जाए, बाकी सज़ा किसी को इन ऐसे कर्मों की pakistan में नहीं मिलती है। चाहे वो दिखावे के लिए या लोक लज्जा के लिए एक बार ज़रूर कुछ ये करेंगे, लेकिन इसके अलावा कुछ करने वाले होते नहीं हैं, जैसा कि पीछे के सभी कांड में हमने देखा। जल्द ही मिलेंगे एक नए कांड के साथ, इसलिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब भाइयों को राम राम।